Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने कर्नाटक में पार्टी कार्यकर्ताओं से अपना चैन और नींद त्याग देने का आह्वान किया है। कहा है कि बीएस येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री बनाकर ही हम चैन लेंगे। शाह देवनहली में भाजपा के बूथ स्तर के अध्यक्षों और शक्ति केंद्र प्रमुखों की बैठक को संबोधित कर रहे थे। कर्नाटक में 12 मई को मतदान होगा। भाजपा अध्यक्ष ने कहा, कर्नाटक का चुनाव सामान्य चुनाव नहीं है। यहाँ की जीत से दक्षिण भारत में हमारा प्रवेश होगा। हमने 2014 से अभी तक 14 राज्यों में चुनाव जीते हैं। अब कर्नाटक के रूप में पंद्रहवें राज्य की बारी है। उन्होंने पूछा, कोई बताएगा क्या होने वाला है? उपस्थित भाजपाजनों ने हवा में मुट्ठी लहराकर कहा, भाजपा जीतेगी। शाह ने कहा, यह तभी संभव होगा जब भाजपा कार्यकर्ता अपना आराम त्याग कर पार्टी को जिताने में जुटेंगे। भाजपा अध्यक्ष ने कहा, कर्नाटक में सिद्धरमैया का जाना जरूरी है। राजस्व पैदा करने में अगड़े बेंगलुरु शहर को सिद्धरमैया ने बर्बाद करके रख दिया है। बेंगलुरु हर तरह की समस्याओं से घिरा हुआ है। पिछले पाँच साल में यहाँ कोई भी विकास का कार्य नहीं हुआ। जो कार्य हुए वे कमीशनखोरी के चलते दोयम दर्जे के हुए। शाह ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार ने पिछले चार साल में कर्नाटक को तीन लाख करोड़ रुपए दिए, जबकि उससे पूर्व की मनमोहन सरकार ने राज्य को महज अठासी हजार करोड़ रुपए दिए थे। उन्होंने कहा, स्पष्ट है कि कौन सी पार्टी राज्य का हित चाहती है। शाह ने कहा, पिछले पाँच साल में भाजपा और आरएसएस के 24 कार्यकर्ताओं की हत्या की गई। वे कांग्रेस जन हमारे कार्यकर्ताओं की हत्या करके हमारा हौसला तोड़ना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। प्रदेश में हमारी सरकार बनेगी। हम पाताल से भी हत्यारों को ढूंढ कर लाएंगे और उन्हें सीखचों के पीछे पहुंचाएंगे।